Hi friends, I am Chandan Raj. <clears throat> आज हम लोग बात करेंगे infection के बारे में। फ्रेंड्स, ये टॉपिक है हम लोग को पैथोलॉजी में भी पढ़ना है, ठीक, एमएसएन में भी पढ़ना है, मेडिकल सर्जिकल nursing में भी पढ़ना है। तो इसके बारे में हम आज हम डीपली बताएंगे, अच्छे से इसको सॉल्व कर बताएंगे कि किस तरह से infection क्या है, इसके कॉजेज़ क्या क्या है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या क्या है, किससे फैलता है, सब के बारे में बात करेंगे। तो जनरली सबसे पहले बात करते हैं कि infection है क्या। तो infection क्या है, जैसे कि कोई भी infection है, जैसे आजकल कोरोना चल रहा है, कोरोना का टाइम है, तो क्या है, एक infection है। कौन सा infection है? वायरल infection है जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैल सकता है। एक कोई भी एनिमल्स है, इंसेक्ट है, इंसेक्ट के द्वारा कोई पर्सन में फैल जाए और उसके इम्यून सिस्टम को कमज़ोर कर देता है, उसे बीमार डिजीज़ कॉज कर देता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, infection बोलते हैं। या फिर जैसे कि माइक्रो हमारे बॉडी में जैसे कोई जैसे कि है बीमार पर्सन है, वो छींका और उसका जो जो वायरस है, बैक्टीरिया है, वो क्या होगा, हमारे माउथ के अंदर आया और वो क्या क्या हमारे बॉडी में ग्रो करता है, मल्टीप्लाई करता है और मल्टीप्लाई करने के बाद होस्ट कर लेता है, हमारे ऊपर कब्जा कर लेता है हमारे बॉडी का, और इम्यून का सिस्टम है उसको क्या करता है, कमज़ोर कर देता है। तो ये जो जितने प्रोसेस है ये क्या है, infection का प्रोसेस होते हैं। तो अब हम बात करते हैं infection क्या है, इसके हानि क्या क्या है, जिसके कारण इसका ट्रांसमिशन क्या है, तो ये सब के बारे में हम बात करते हैं। Let's start. सबसे पहले हम लोग introduction से हम लोग बात करते हैं। <clears throat> बोला गया क्या कि introduction में बोला infection is a lodgement and multiplication of a pathogen in the cell. बोला गया कि infection क्या है, कि यह मल्टीप्लिकेशन या फिर बहुत सारे मात्रा में जितने पैथोजेंस है, पैथोजेंस कहने का मतलब बैक्टीरिया, वायरस, फंगी, जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो सब क्या करता है, सेल में मल्टीप्लाई करता है या फिर बढ़ता है, तो या फिर टिश्यू ऑफ सेल, जो हमारे सेल के टिश्यू है इसमें ग्रो करता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, infection बोलते हैं। Infection is a lodgement and multiplication of a pathogen in the cell और टिश्यू ऑफ सेल। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब हम बात करते हैं sourcesofinfection के बारे में कि sourcesofinfection में क्या है। सबसे पहले human beings, animals, insect, soil and water. तो सबसे पहले बात करते हैं ह्यूमन बींग्स के बारे में कि ह्यूमन बींग्स को कैसे बोले कि यह sourcesofinfection है, कि इससे infection फैलते हैं जिसके बारे में। तो देखो, ह्यूमन बींग्स हम लोग हैं, अगर हम लोग नीट एंड क्लीन नहीं रहेंगे, हमारे वातावरण को अगर स्वच्छ नहीं रखेंगे, अपने आस नाइबर्स को, अपने पड़ोसी में साफ़ सुथरे नहीं रखेंगे, इन्वायरमेंट को क्लीन नहीं रखेंगे, जिसके कारण क्या होगा, हम लोग infection, हम लोग जिसके कारण infection उत्पन्न होते हैं। तो ये हो गया ह्यूमन बींग्स हो गया। एनिमल्स, जैसे कि कोई भी एनिमल्स है वो क्या हुआ, अब उसको वो कहीं भी गया, किसी अदर चीज़ खाया फिर वहाँ से गया तो उसमें गंदगी वगैरह रहता है, तो गंदगी होने के कारण क्या उसको बॉडी में टच हो गया, टच होने के कारण उसकी बॉडी पर बैठा हुआ आ गया और उससे भी infection हो जाते हैं। इंसेक्ट वगैरह, जैसे कि हम लोग मानो हॉर्स फ्लाई वगैरह हैं, मॉस्किटोज़ हैं, वो सब क्या कहता है गंदगी में रहता है। जैसे कि हॉर्स फ्लाई की बात करते हैं, हॉर्स फ्लाई क्या है, कोई भी गंदगी चीज़ है उस पर बैठा, वो उड़ कर आता है और हमारे क्या करता है, फूड मटेरियल से सब पर बैठता है। तो क्या क्या वो जितने भी जो गंदगी था उसमें जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म था वो सबको अपने बॉडी में सटाकर क्या हुआ लेकर आ गया और हमारे फूड पार्टिकल्स पर बैठ गए, जिससे infection के कॉज हो जाते हैं। या फिर डिफरेंट डिफरेंट जब इंसेक्ट हमको काटते हैं जिसके कारण भी infection होता है, जैसे malaria, डेंगू, ये सब क्या होता है इंसेक्ट के काटने के कारण infection होता है। एनिमल्स में भी जैसे कि ये डॉग हो गया, ये सब जब काटता है तो रैबीज़ एक प्रकार का infection होता है जिसके रैबीज़ बैक्टीरिया के कारण होता है। तो ये इस तरह से infection होते हैं। जो हम बात किए सॉइल एंड वाटर के बारे में, जैसे सॉइल में बहुत सारे इंसेक्ट्स होते हैं जिसके कारण हो गए। वाटर के बारे में जैसे कि बरसात वगैरह हुआ तो वाटर पॉल्यूटेड वाटर है, उसमें क्या होता है infection ज़्यादातर ग्रो करने के चांसेज रहते हैं। तो इस तरह से हम लोग बात किए कि sourcesofinfection में कौन कौन आते हैं, human beings, animals, insect, soil and water. अब हम लोग बात करेंगे मोड ऑफ ट्रांसमिशन के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है। तो मोड ऑफ ट्रांसमिशन कहने का मतलब कि जितने जैसे infection है वो कैस किस माध्यम से एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट हो रहा है, चले जा रहा है, जिसके बारे में हम बात करेंगे। तो बोला है कि मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है कि the human beings acquired the pathogens through various means which we called as the mode of transmission. जो अदर अदर कॉज के कारण जब हमारे बॉडी में जो पैथोजेंस है जब आ जाते हैं उसी को बोलते हैं मोड ऑफ ट्रांसमिशन बोलते हैं। सबसे पहले कांटेक्ट के कारण, जैसे कोई पर्सन है जो कम्युनिकेबल डिजीज से अथी कर रहा है, सफ़र कर रहा है, उससे हम क्या कर रहे हैं, कांटेक्ट कर रहे हैं, उससे हाथ मिला रहे हैं, उसके साथ खाना खा रहे हैं, उसके पास दम करने क्लोज आकर बात कर रहे हैं, तो क्या होगा उसमें जो infection रहेगा वो हमारे बॉडी में भी आ जाएगा, जिसके कारण हम भी बीमार हो सकते हैं। इनहलेशन, अभी हम बात किए थे, जैसे कि कोई पर्सन है इन्फेक्टेड है, वो क्या कहता है खांस दिया तो हम लोग इनहेल कर लिए उनको, जो वो खांसा और हम लोग क्या किए जब सांस लेने लगे तो एयर के माध्यम से हमारे बॉडी में इन कर गया, जिसके कारण इंजेक्शन, अगर जब हम इंजेक्शन को हम उतना सिक्योरली जब हम इंजेक्शन पढ़ा रहे थे उसमें हम बात किए थे कि सबसे ज़्यादा जो होता है वो उसी से हब मतलब infection ज़्यादा फैलता है। अगर हम उस पर हम केयर नहीं किए देने टाइम, जैसे इंजेक्शन से नीडल से लिए और नीडल को ओपन ही छोड़ दिए तो क्या होगा, उसमें इंसेक्ट हो गया, वायरस हो गया, ये सब क्या होगा उसमें बैठ जाएगा, जिसके कारण जब हम ब्लड वेसल्स में जब देंगे तो ब्लड क्या है डायरेक्ट हार्ट से कनेक्टेड रहता है, तो ब्लड वेसल्स में अगर जल्दी बैक्टीरिया कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म जब ग्रो करेगा तो क्या करेगा जल्दी से ही हमारे बॉडी को इन्फेक्ट कर देगा, जिससे हम बीमार पड़ सकते हैं, तो इंजेक्शन हो गया। इंसेक्ट के बारे में भी बात किए थे कि जैसे कि रेबीज बैक्टीरिया था मॉस्किटोज में, तो जिसके कारण malaria ये सब जो बीमारी होता है, रेबीज बैक्टीरिया के कारण रेबीज होता है, तो ये सब इंसेक्ट के कारण हो गया। फिर बोला गया कंजेनाइटल, जो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जो infection होता है वैसे infection को बोलते हैं कंजेनाइटल बोलते हैं, तो ये मोड ऑफ ट्रांसमिशन हो गया। इनोकुलेशन, टीका वगैरह जो पड़ता है जिसके कारण रन भी होते हैं, तो ये सब जो है मोड ऑफ ट्रांसमिशन के उनके हो गया पांच प्रकार के, और बहुत सारे होते हैं, तो पांच के बारे में बताएं, contact, inhalation, injection, insects, congenital and inoculation. तो ये सब बात किए। अब हम बात करेंगे पोर्टल ऑफ एंट्री के बारे में हम बात करेंगे। तो पोर्टल ऑफ एंट्री जो है वो चार होते हैं। ईयर, कान के थ्रू एंट्री कर सकता है, मतलब कोई भी infection है वो कहाँ से इन कर रहा है जिसके बारे में बोलते हैं उसी को बोलते हैं पोर्टल ऑफ एंट्री बोलते हैं। तो ईयर से होता है, नोज से होता है, आई के थ्रू होता है एंड वेजाइना के थ्रू होता है। वेजाइना के थ्रू करने का मतलब जितने भी सेक्सुअल डिजीज होते हैं जो किसके थ्रू ही होते हैं, वेजाइना वगैरह रिप्रोडक्टिव पार्ट्स के थ्रू ही होते हैं। तो ये हो गया पोर्टल ऑफ एंट्री के बारे में हम लोग जानेंगे कि कहाँ कहाँ से हो गया। अब हम बात करेंगे पोर्टल ऑफ इजेक्ट के बारे में कि कहाँ कहाँ से जो infection है वो इजेक्ट एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलता है, जिसके बारे में भी हम बात करेंगे। पोर्टल ऑफ इजेक्ट में सबसे पहले क्या है, जो पोर्टल ऑफ एंट्री में था वही पोर्टल ऑफ इजेक्ट में भी होगा। ईयर के थ्रू इजेक्ट कर सकता है, नोज के थ्रू, आई के थ्रू, वेजाइना के थ्रू। एक सबसे इंपॉर्टेंट जो बात होती है क्या है, मैमरी ग्लैंड। जो मैमरी ग्लैंड है वो पोर्टल ऑफ एंट्री में नहीं थे। क्वेश्चन पूछ देगा कि विच अथी जो मैमरी बोल देगा कि mammary gland is present in portal of entry, क्या मैमरी ग्लैंड के कारण भी पोर्टल ऑफ एंट्री होता है infection का? तो क्या होगा, नहीं। मैमरी ग्लैंड क्या चीज़ होगा, सिर्फ पोर्टल ऑफ इजेक्ट से होता ही है, कोई भी infection है उसका इजेक्ट, इजेक्ट ही होता है। ये हम बात कर लिए पोर्टल। अब हम बात करेंगे typesofinfection के बारे में, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बारे में बात करेंगे, infection के बारे में कि कौन-कौन से टाइप्स होते हैं और उसके क्लासिफिकेशन के बारे में हम बात करेंगे। जैसे प्राइमरी infection के बारे में बात करेंगे, री infection के बारे में बात करेंगे, सेकेंडरी infection के बारे में करेंगे। तो अभी हम infection के बारे में हम बताएंगे।
तो अब हम बात करते हैं typesofinfection के बारे में। बोला गया there are different types of infection, ये बहुत अलग अलग प्रकार का infection होता है। सबसे पहले बात करते हैं प्राइमरी infection, दूसरा में बात करेंगे preinfection के बारे में, फिर बात करेंगे सेकेंडरी infection के बारे में, crossinfection, inapparentinfection को वही बोलते हैं सब क्लिनिकल infection बोलते हैं, exogenous infection, endogenous infection, heterogeneous infection, latentinfection and nosocomial infection. तो फ्रेंड्स हम लोग बात करेंगे, स्टार्टिंग से ही बात करेंगे, डिफाइन करते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले एक बार सबको बता देते हैं प्राइमरी infection क्या है। जो सबसे पहले हमारे बॉडी में फर्स्ट टाइम कोई अगर infection एंट्री करता है हमारे बॉडी में, जो कभी भी उससे पहले कोई भी infection नहीं हुआ हो, तो ऐसे को बोलते हैं प्राइमरी infection बोलते हैं। जो अब यही infection अगर ठीक हो गया और फिर से वही infection फिर से अगर, जैसे कि अगर हमें मान लीजिए कि कोई भी infection है, ठीक, जैसे कम्युनिकेबल डिजीज में ले लिए, मम्प्स ले लिए, अगर एक बार हमें मम्प्स हो गया तो अगर वो ख़त्म हो गया तो वो तो प्री प्राइमरी हो गया, लेकिन मम्प्स होने के बाद ठीक होने के बाद फिर से अगर वही मम्प्स फिर से अगर हो जाता है तो उसे क्या बोलेंगे, preinfection बोलेंगे। preinfection हो गया मतलब दोबारा। सेकेंडरी मतलब ये infection जो मम्प्स था ये ख़त्म हो गया और कोई और infection आकर हमारे बॉडी पर अटैक करता है, जो दूसरे टाइप का infection है, जब वो हमारे बॉडी पर इफेक्ट करता है तो ऐसे को बोलेंगे सेकेंडरी infection बोलेंगे। तो इसी तरह से फ्रेंड हम डिस्क्राइब करके सभी को डेफिनेशन लिखाते हुए हम बात करेंगे फ्रेंड्स। तो let's see my video and subscribe friends, थोड़ा सब्सक्राइब करो, शेयर करो यार। हम रात में जगकर अढ़ाई तीन बजे दो बजे से बनाना स्टार्ट करते तो थोड़ा सा please subscribe and like my channel.